हाय एवरीवन, मैं हूँ आरती और स्वागत है आपका Swad recipes में। आज हम बनाएंगे दिवाली स्पेशल खस्ता और अंदर से ढेर सारे लेयर्स वाले शंकरपाळे की रेसिपी। तो इस शंकरपाळे का आवाज़ सुनकर आपको पता ही चल गया होगा कि ये शंकरपाळे कितने खस्ते बनते हैं। तो चलिए शंकरपाळे बनाना शुरू कर लेते हैं। शंकरपाळे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है। तो इस बाउल में हमें डाल देना है एक कटोरी पिसी हुई चीनी। मेजरमेंट के लिए आप घर का कोई भी एक कप या कटोरी सेट करें और सारे मेजरमेंट हमें उसी से लेने हैं। उसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा कटोरी गरम दूध। दूध डालने के बाद इसमें हमें डाल देना है आधा कटोरी घी। घी की जगह पर आप यहाँ पर वनस्पति घी का भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चुटकी भर नमक और उसके बाद आधा चम्मच इसमें हमें डाल देना है अजवाइन। अब हमें इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। और यहाँ पर शंकरपाळे का जो मीठापन है वो आपके टेस्ट के अनुसार आप कम या ज़्यादा कर सकते हो। मेरे घर में शंकरपाळे मीठे ही पसंद है तो इसीलिए मैंने थोड़ी ज़्यादा शक्कर डाल दी है। तो यहाँ पर हमारी सारी चीज़ें हैं वो अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इस बैटर में जितना मैदा बैठता है उतना मैदा हमें डाल देना है। शुरू में इस बैटर में हम दो कटोरी इतना मैदा डाल देंगे और इस मैदे को बैटर में हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद ज़रूरत पड़ने पर ही इसमें हम और मैदा ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने मैदे को बैटर में अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा मैदा है वो अभी भी थोड़ा सा पतला है। तो इसमें हम और आधा कटोरी इतना मैदा डाल देंगे और चम्मच को लगे मैदे को अब हमें निकाल लेना है। अब हमें हाथों से ही इस मैदे को इस डो में अच्छे से मिक्स कर देना है और अच्छे से हमारा शंकरपाळे का डो है अब हमें बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने डो को अच्छे से बनाकर तैयार कर लिया है। तो इसमें और मैदा डालने की अब ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा डो है वो अच्छे से सॉफ्ट बनकर रेडी हो गया है। तो इस डो को हम ढककर आधे घंटे के लिए रख देंगे। यहाँ पर हमारे डो को आधा घंटा हो चुका है और हमारा डो है वो अच्छे से सेट हो चुका है। अब हमें फिर से इस डो को हाथों से एक मिनट तक मुलायम बनाकर तैयार कर लेना है। यहाँ पर मैंने एक मिनट तक इस डो को अच्छे से मसल लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा डो कितना सॉफ्ट बनकर रेडी हो चुका है। हमें इसी तरह का डो बनाकर तैयार कर लेना है और बाद में इस डो को हमें तीन भागों में बांट लेना है। और बाद में शंकरपाळे बनाने के लिए हमें इस डो की रोटी बेल लेनी है। रोटी बेलने के लिए यहाँ पर मैंने चकला बेलन ले लिया है और इसको मैंने थोड़ा सा ऑयल भी लगा लिया है। अब हमें डो में से एक डो उठाकर लेना है और इस डो की अब हमें रोटी बेल लेनी है।
इस रोटी को हम ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे, इस रोटी को हमें मीडियम साइज़ में ही बेल लेना है। तो यहाँ पर रोटी बनकर रेडी हो चुकी है और इस रोटी का आप थिकनेस देख सकते हो। हमें इसी तरह की रोटी बेल लेनी है। बाद में इस रोटी को चाकू से या कटर से हमें कट कर लेना है और शंकरपाळे के शेप अच्छे आने के लिए हमें साइड वाली रोटी है उसको निकाल कर रख देना है और बाकी की सारी रोटी अब हमें कट कर लेनी है। यहाँ पर आपको शंकरपाळे का शेप डायमंड में चाहिए या स्क्वायर में चाहिए वो आपके हिसाब से यहाँ पर आप बना सकते हो। तो यहाँ पर मैं शंकरपाळे का शेप है वो स्क्वायर शेप में ही कट कर रही हूँ और यहाँ पर सारे शंकरपाळे हैं वो कट हो चुके हैं और साइड वाले शंकरपाळे हैं वो हमें थोड़े से निकाल कर रख देना है और बाकी के सारे शंकरपाळे को हमें निकाल कर डिश में रख देना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे शंकरपाळे बहुत ही अच्छे बनकर रेडी हो गए हैं। यहाँ पर मैंने सेम प्रोसीजर से हमारे सारे शंकरपाळे हैं वो रेडी कर दिए हैं। अब हमें इन शंकरपाळे को ऑयल में तल लेना है। यहाँ पर मैंने ऑयल को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो इस ऑयल में हम थोड़ा सा डो डालकर चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे डो को बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब है कि हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। और उसके बाद इस ऑयल में हमें हाथों से हमारे शंकरपाळे इस तरीके से डाल देना है और जितने बैठते हैं उतने शंकरपाळे इस ऑयल में हमें डाल देना है। और शंकरपाळे को ऑयल में डालने के बाद एक मिनट तक बिल्कुल भी टच नहीं करना है और झारे से इस शंकरपाळे के ऊपर हमें इस तरीके से ऑयल डाल देना है। और एक मिनट के बाद धीरे से इन शंकरपाळे की साइड है वो हमें चेंज कर लेनी है। और यहाँ पर हमें बीच बीच में शंकरपाळे की साइड है वो चेंज कर लेनी है और इन शंकरपाळे को हमें हाई टू मीडियम फ्लेम पर ब्राउन होने तक अच्छे से तल लेना है। यहाँ पर मैंने शंकरपाळे को ब्राउन होने तक तल लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे शंकरपाळे को लेयर्स भी आ चुकी है और बहुत ही अच्छे से ये शंकरपाळे बनकर रेडी हो गए हैं। तो इनको हम निकालेंगे बड़े वाले झारे में ताकि इसका एक्स्ट्रा का ऑयल है वो झारे से नीचे गिर जाए और बाद में इन शंकरपाळे को हम निकालेंगे डिश में। यहाँ पर मैंने सेम प्रोसीजर से हमारे सारे शंकरपाळे हैं वो तल कर रेडी कर दिए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे शंकरपाळे बहुत ही अच्छे बनकर रेडी हो गए हैं और ये शंकरपाळे बहुत ही खस्ता बनते हैं और इनके अंदर ढेर सारी लेयर्स भी आ जाती है। तो इस शंकरपाळी का आवाज़ सुनकर ही आपको पता चल गया होगा कि ये शंकरपाळे कितने खस्ता बन गए हैं और इनके अंदर ढेर सारी लेयर्स भी आ चुकी है। तो इस शंकरपाळे की रेसिपी को आप आने वाली दिवाली में ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इस रेसिपी को लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।